हेलो दोस्तों तो कैसे हो आप सभी? दोस्तों, आज हम एक ऐसे व्यक्ति की बात करने जा रहे हैं जिसने दुनिया का सबसे बड़ा बॉडी बिल्डर बनने का सपना देखा। उस समय उसमें भी बॉडी बनाने का भूत सवार हो गया था, पर दिक्कत इस बात की थी कि बॉडी बिल्डिंग के इस सपने को पूरा करने के लिए उनके पास बहुत ज़्यादा पैसे नहीं थे। उनकी इनकम बहुत कम थी। दो वक्त की रोटी खाने के लिए उन्होंने बहुत स्ट्रगल किया और वो एक छोटे से घर में रहते थे। और इसी बीच उन्होंने कभी भी अपने सपने को नहीं छोड़ा। तो दोस्तों, यह बात हम कर रहे हैं Kai Greene की। अब हम जानेंगे Kai Greene की जननी के बारे में कि किस तरह Kai Greene ने हार्ड वर्क करके अपना जीवन व्यतीत किया और इसी बीच उन्होंने बड़े सपने देखना जारी रखा और किस तरह वो बॉडी बिल्डिंग के सपने को पूरा कर लेते हैं। यह स्टोरी एक ऐसे व्यक्ति की है जब छोटे होते हुए उसके माँ बाप उन्हें छोड़कर चले जाते हैं। Kai Greene को उनके बुरे व्यवहार के कारण स्कूल और अनाथ आश्रम से निकाल दिया गया था। स्कूल से निकालते समय उनके एक टीचर की नज़र उनकी फिजिक्स पर पड़ी और उन्हें कंपटीशन लड़ने की सलाह दी। उसके बाद Kai Greene ने अपने गुस्से को काबू में किया और बॉडी बिल्डिंग के लिए हार्ड वर्कआउट करना शुरू कर दिया। हार्ड वर्कआउट करने से Kai Greene का गुस्सा तो शांत होने लगा, साथ ही साथ उनको मानसिक रूप से मजबूत कर दिया और उनके बाद वो धीरे धीरे चीज़ों को एक अलग ही नज़रिए से देखने लगे। जिम में जाकर उन्होंने हार्ड वर्कआउट का मतलब समझा। तेरह साल की उम्र में Kai Greene ने बॉडी बिल्डिंग में भाग लेना शुरू कर दिया और फिर वह एक दिन बर्नार्ड सिले से मिले, जिनको 1990 ओलंपिया में फोर्थ रैंक पर रखा गया था। और यह Kai Greene के जीवन का टर्निंग पॉइंट था। यहाँ शुरू होता है Kai Greene का संघर्ष। Kai Greene बर्नार्ड को अपना भगवान मानने लगे और इसी बीच बर्नार्ड ने Kai Greene को ट्रेन करने का फैसला लिया। और Kai Greene ने उन्नीस सौ सतानवे में एनपीसी टीम में चैंपियनशिप हैवी वेट की डिवीज़न में दूसरा स्थान प्राप्त किया और एक साल बाद उन्होंने इसी इवेंट में तीसरा स्थान प्राप्त किया। उन्नीस सौ निन्यानवे में उन्होंने टीम यूनिवर्स में हैवी वेट और ओवरऑल जीता।
जिससे वो स्लोवाकिया में I A B B M A amateur world championship में भाग लेने के लिए क्वालिफाई हुए। वहाँ उन्हें सिक्स रैंक प्राप्त हुआ। इनका स्ट्रगल अभी ख़त्म नहीं हुआ था। 2004 एनपीसी टीम यूनिवर्स द्वारा भाग लेने से पहले वह पाँच साल बॉडी बिल्डिंग से दूर रहे और जहाँ उन्होंने हैवी वेट और ओवरऑल टाइटल जीते। I F B B pro status हासिल कर लिया। उन्होंने इन पाँच सालों के बीच दो वक्त की रोटी खाने के लिए बहुत मेहनत की और लोगों के घरों में सोकर रात गुजारी थी। मेरा सारा ध्यान एक बात ने खींचा कि इतने सारे स्ट्रगल करने के बाद भी Kai Greene ने कभी भी स्ट्रगल करना नहीं छोड़ा। वो कभी भी निराश नहीं हुए, कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा और ज़िंदगी में उन्होंने कभी भी शिकायत नहीं की थी। उनके ज़िंदगी में सिर्फ एक ही चीज़ थी जो Kai Greene को आगे लेकर जा रही थी और वो थी बॉडी बिल्डिंग। 2006 में Kai Greene ऑस्कर से मिले। ऑस्कर ने उनको मसल गेनिंग की कुछ तकनीक सिखाई और उन, उनके हार्डवर्क मेथड में सुधार किया और उनके वर्कआउट मेथड में सुधार किया। 2007 में उनको महसूस हुआ कि वो मिस्टर ओलंपिया क्लियर करने के लिए रेडी नहीं थे। 2009 में उन्होंने अर्नाल्ड क्लासिक और ऑस्ट्रेलिया प्रो जीता और उनके मिस्टर ओलंपिया डेब्यू में फोर्थ पोजीशन प्राप्त की। मई 2010 में Kai Greene ने अपना सेकंड सफल अर्नोल्ड क्लासिक टाइटल जीता। 2010 में मिस्टर ओलंपिया कॉन्टेस्ट में उन्होंने सातवां स्थान हासिल किया। ऐसा कहा जाता है कि उन, उनकी इस रैंक के कारण वो काफ़ी निराश हो गए थे। ये उनके करियर का सबसे लोएस्ट पॉइंट था। कई हफ्तों तक ना ही उन्होंने किसी से बात की, क्योंकि वो इस स्थान से काफ़ी निराश हो गए थे। इसके बाद उन्होंने और ज़्यादा ट्रेनिंग करने तथा हार्ड वर्कआउट करने के बारे में सोचा। तभी भी तब एक इंटरव्यू में पूछा गया कि आप अभी भी कंपटीशन जीतने के लिए तैयार हो क्या, तो Kai Greene ने कहा कि मुझे अभी भी यकीन है कि मैं अगला कंपटीशन ज़रूर जीतूंगा। हालांकि मैंने कंपटीशन में सातवां स्थान पाया, फिर भी मैं रेडी हूँ। मिस्टर ओलंपिया जीतने के लिए व्यक्ति को अपने ऊपर पूरा विश्वास होना चाहिए, तभी जाकर आप कंपटीशन में सफल हो सकते हो और नेगेटिव चीज़ों के बारे में नहीं सोचना चाहिए। 2010 ओलंपिया के कुछ महीनों बाद Kai Greene ने अपने कोच ओस्कर को छोड़ दिया और जॉर्ज फर्रा के साथ ट्रेनिंग करने लगे। फर्रा के साथ ट्रेनिंग करने लगे। जॉर्ज के माध्यम से Kai Greene ने अपना आत्मविश्वास फिर से प्राप्त कर लिया था। मई 2011 में न्यूयॉर्क प्रो जीता। उस साल के मिस्टर ओलंपिया में तीसरा स्थान हासिल किया। यहाँ यह समझना चाहिए कि बॉडी बिल्डिंग करना कोई आसान कार्य नहीं है। इसके लिए बहुत हार्ड हार्ड वर्कआउट करनी पड़ती है और सही तकनीक, सही डाइट, सही माइंड सेट करना पड़ता है, तब जाकर यहाँ तक पहुँचा जा सकता है। 2012 में Kai Greene ने प्रो करियर में पहली बार में मिस्टर ओलंपिया कंपटीशन में से पहले कोई और शो नहीं किया और अपना पूरा ध्यान मिस्टर ओलंपिया पर लगा दिया। एक के कोच ने अपना पूरा ध्यान Kai Greene की वेस साइज़ पर लगाकर किया और कंपटीशन के लिए सही शेप में आने के लिए Kai Greene की मदद की। 28 सितंबर 2012 को वो नतीजे का दिन था और Kai Greene अपनी अच्छी तैयारी के साथ स्टेज पर पहुँचे। Kai Greene की इस न्यू वर्जन के को फिल हीथ के मेन चैलेंजर के रूप में स्वीकार किया गया। उन्होंने 2012, 2013, 2014 में मिस्टर ओलंपिया में दूसरा स्थान लिया। यहाँ तक कि 2014 में मिस्टर ओलंपिया में उनका दूसरा स्थान पाना एक कंट्रोवर्सी था और काफ़ी लोगों ने माना कि मिस्टर ओलंपिया Kai Greene को जीतना चाहिए था, क्योंकि फिल हीथ की तुलना में Kai Greene स्टेज पर ज़्यादा अच्छे लग रहे थे। Kai Greene ने कुछ कारणों से 2015 से 2019 तक मिस्टर ओलंपिया कंपटीशन में भाग नहीं लिया। Kai Greene एक महान एथलीट और हार्ड वर्कर थे। आज Kai Greene के पास लगभग 40 करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी है और कई प्रकार के अर्निंग के स्रोत हैं। उनके पास कई पर्सनल ट्रेनर भी हैं। इसके अलावा वो मूवी में से भी अर्निंग करते हैं। तो दोस्तों, एक इंसान ने मेट्रो और बस में सफ़र किया, मीलों पैदल चला और दो वक्त के खाने के लिए बहुत मेहनत की। आज Kai Greene ने सब कुछ हासिल कर लिया। आप जानते हैं क्यों? क्योंकि उन्होंने कभी भी अपने जीवन में गिव अप नहीं किया और वो संघर्षों से लड़े, एक ऊंचाई हासिल की।
तो दोस्तों, Kai Greene के बारे में आप क्या सोचते हैं? इससे हमें यह पता चलता है कि हालात कितने भी मुश्किल क्यों ना हो, हमें हमेशा मेहनत करते रहना चाहिए। आपकी इस बारे में क्या राय है? आपकी राय ज़रूर दें। इसके लिए नीचे कमेंट करें कि आपको इस स्टोरी से क्या सीखने को मिला।